Hello friends, welcome back in DailyCurrentaffairsofHimachalPradesh। तो आज हम डिस्कस करेंगे 24 जून 2020 के करंट अफेयर्स और इस सेशन के एंड में हम कुछ क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करेंगे जो कि इस डिस्कशन पे बेस्ड होंगे। और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप टेलीग्राम में सर्च कर सकते हैं HimachalSuccessBook, वहाँ पे भी आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की डिस्कशन। नंबर फर्स्ट इज अमृत योजना, जिसे अमृत मिशन भी कहते हैं। तो जो कुल्लू के विधायक हैं महेश्वर सिंह, उन्होंने कंप्लेंट की है कि कुल्लू में अमृत योजना का कार्य बहुत धीमा चला हुआ है और यदि आने वाले समय में इसकी रफ्तार ऐसी ही रही तो अमृत योजना अपने समय पे पूरी नहीं हो पाएगी। अगर बात की जाए अमृत मिशन की, अमृत योजना की, इसे Atal mission for rejuvenation and urban transformation भी कहा जाता है और इस योजना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 25 जून 2015 को शुरू किया गया था। और ये अमृत योजना एक एक्सटेंशन है Jawaharlal Nehru national urban renewable mission की, जिसे हम जन्नूरम भी कहते हैं, और इसे ministry of housing and urban affairs द्वारा लॉन्च किया गया था। अगर बात की जाए इसके टारगेट्स की, तो इसमें मुख्य रूप से 5 टारगेट सेट किए गए हैं। नंबर फर्स्ट इज मार्च 2020 तक एक सौ उनतालीस लाख वाटर कनेक्शंस लगाए जाएंगे, ये टारगेट सेट किया गया है। नंबर सेकंड इज मार्च 2020 तक 145 लाख सीवर कनेक्शन दिए जाएंगे। Number third is storm water drainage project लगाए जाएंगे। Number fourth is parks and green spaces बनाए जाएंगे। और number fifth is LED street lights लगाई जाएंगी, लाइट एमिटिंग डायोड्स की स्ट्रीट लाइट्स लगाई जाएंगी। और अगर बात की जाए इसके टोटल आउटले की, इसकी फंडिंग की, तो इसका, इस इनिशिएटिव की टोटल आउटले है 77,640 करोड़, जिसमें जो सेंट्रल असिस्टेंस है वो 35,990 करोड़ है। और अगर बात की जाए अब इसके एक्सटेंशन की, तो अमृत योजना को अब 2020 से एक्सटेंड करके 2022 तक एक्सटेंड कर दिया गया है, मतलब अब इस, इस स्कीम को अब 2 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। अगर बात की जाए ministry of housing urban affairs की, शहरी विकास मंत्रालय की, तो इसके जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं इंडिपेंडेंट चार्ज के श्री हरदीप सिंह पुरी हैं। आप देख सकते हैं तस्वीर में, ये हैं श्री हरदीप सिंह पुरी, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है अमृतसर, पंजाब। नेक्स्ट इज हिमाचल तकनीकी शिक्षा विभाग, जिसे हिमाचल टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट भी कहते हैं। तो प्रदेश के 19 आईटीआई में बाजार की मांग के अनुसार नए ट्रेड शुरू करने के लिए, उन 19 चिन्हित आईटीआई को डेवलप करने के लिए वर्ल्ड बैंक द्वारा 12 करोड़ बजट जारी किया गया है। अगर बात की जाए इस टोटल बजट की, तो जो टोटल एलोकेशन है, जो बजट की स्वीकृति दी गई है वर्ल्ड बैंक द्वारा, वो टोटल 20 करोड़ है और इसकी पहली किश्त 12 करोड़ रुपए की HIMACHAL PRADESH सरकार को वर्ल्ड बैंक द्वारा प्रदान की जा चुकी है।
और इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन दी हमारे टेक्निकल एजुकेशन मिनिस्टर जो तकनीकी शिक्षा मंत्री हैं विक्रम सिंह ठाकुर। आप देख सकते हैं तस्वीर में, ये है हमारे टेक्निकल एजुकेशन मिनिस्टर तकनीकी शिक्षा मंत्री विक्रम ठाकुर। तो उन्होंने बताया कि जो 19 आईटीआई हैं जिन्हें चिन्हित किया गया है डेवलपमेंट के लिए और नए ट्रेड शुरू करने के लिए, तो वर्ल्ड बैंक द्वारा 20 करोड़ का जो बजट स्वीकृत किया गया है उसके लिए पहली किश्त के रूप में 12 करोड़ रुपए दे दिए गए हैं। अगर बात की जाए वर्ल्ड बैंक की, तो वर्ल्ड बैंक एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि लोन्स और ग्रांट्स प्रोवाइड करता है और इसकी स्थापना जुलाई 1944 को की गई थी, 1944 को की गई थी और इसका headquarter Washington DC United States में है। और इसके प्रेसिडेंट हैं जो थर्टीन्थ प्रेसिडेंट हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप के, वो हैं डेविड मालपास। आप देख सकते हैं तस्वीर में, ये हैं डेविड मालपास जो कि, जो कि थर्टीन्थ प्रेसिडेंट हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप के। वहीं बात की जाए वर्ल्ड बैंक की चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर की, तो वो इंडिया से हैं, उनका नाम है अंशुला कांत। आप देख सकते हैं तस्वीर में, ये हैं अंशुला कांत जो कि उत्तराखंड के रुड़की से हैं। वहीं बात की जाए अगर वर्ल्ड बैंक के कंपोनेंट की, तो वर्ल्ड बैंक एक पांच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का कंपोनेंट है जिसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वर्ल्ड बैंक और इसे वर्ल्ड बैंक ग्रुप कहते हैं। अगर उन पांच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की बात की जाए तो नंबर फर्स्ट है International Bank for Reconstruction and Development जिसे आईबीआरडी कहते हैं। Number second is International Development Association IDA. Number third is International Finance Corporation IFC. Number fourth is Multilateral Investment Guarantee Agency MIGA जिसे मीगा कहते हैं। And number fifth and last one is International Centre for Settlement of Investment Disputes. तो ये थे वर्ल्ड बैंक ग्रुप के पांच मेंबर्स, जो पांच मेंबर की ये फैमिली है, पांच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं। नेक्स्ट इज आशा वर्कर्स, जिन्हें हम एक्रीडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट भी कहते हैं, आशा वर्कर्स। तो आशा वर्कर को दो महीने के लिए दो दो हज़ार रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। तो सरकार ने जून और जुलाई महीने के लिए आशा वर्कर्स को दो दो हज़ार रुपये प्रोत्साहन राशि प्रदान करने की घोषणा की है, निर्णय लिया गया है। और पिछले महीने ये निर्णय लिया गया था कि तीन महीनों के लिए मार्च से जून तक इन्हें एक एक हज़ार रुपये दिया जाएगा, लेकिन अब निर्णय परिवर्तन करके अब जून और जुलाई महीने के लिए इन दो महीनों के लिए इन्हें दो दो हज़ार रुपये दिया जाएगा। और जब ये निर्णय लिया गया तो इस मीटिंग में जो जो हमारे उपस्थित थे, सबसे पहले हैं प्रिंसिपल प्राइवेट सेक्रेटरी, मुख्यमंत्री के प्रधान निजी सचिव डॉक्टर आर एन बत्ता, ये इस अवसर पर उपस्थित थे। Number second additional chief secretary health and family welfare, अतिरिक्त मुख्य सचिव स्वास्थ्य विभाग के आर डी धीमान, और director of health services doctor B B Katoch, निदेशक स्वास्थ्य सेवाएं B B doctor B B Katoch भी वहाँ पे उपस्थित थे। और स्पेशल हेल्थ सेक्रेटरी विशेष सचिव स्वास्थ्य डॉक्टर निपुण जिंदल, ये सभी इन इस मीटिंग में वहाँ पे उपस्थित थे।
अगर बात की जाए आशा वर्कर्स की, एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट की, तो ये एक कम्युनिटी हेल्थ वर्कर हैं जिन्हें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत ministry of health and family welfare के अंतर्गत कार्य दिया गया है और ये पार्ट है नेशनल रूरल हेल्थ मिशन का। और इस मिशन को शुरू किया गया था वर्ष 2005 में और इसके इम्प्लीमेंट करने का टारगेट रखा गया था वर्ष 2012। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। रिवाइज करते हैं हमने क्या क्या डिस्कस किया। सबसे पहले हमने अमृत योजना के बारे में डिस्कस किया। नंबर सेकंड में हमने डिस्कस किया वर्ल्ड बैंक द्वारा आईटीआई को मजबूत करने के लिए 20 करोड़ का बजट स्वीकृत किया गया है। और नंबर थर्ड पे हमने डिस्कस किया जो आशा वर्कर्स हैं अब उन्हें दो महीने के लिए दो दो हज़ार रुपये दिए जाएंगे एज ए प्रोत्साहन राशि। अब हम कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे जो कि इस डिस्कशन पे बेस्ड होंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारी question practice. Number first is Atal mission for rejuvenation and urban transformation AMRUT is preceded by. Amrit Yojana किसका विस्तारित संस्करण है? तो ये हमारे चार ऑप्शंस हैं और आपके पास दस सेकंड इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए। अटेम्प्ट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। आइए देखते हैं इसका करेक्ट आंसर। इसका करेक्ट आंसर है option C JNNURM, Jawaharlal Nehru national urban renewable mission. तो Atal mission for rejuvenation and urban transformation AMRUT Yojana ये विस्तारित संस्करण है Jawaharlal Nehru national urban renewable mission का। Second question is who is minister of state for housing and urban affairs. शहरी विकास मंत्रालय के राज्य मंत्री कौन हैं? तो ये हमारे चार ऑप्शंस हैं और आपके पास पांच सेकंड इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए। अटेम्प्ट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। आइए देखते हैं इसका करेक्ट आंसर। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी हरदीप सिंह पुरी। हरदीप सिंह पुरी शहरी विकास मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं। Next question is how much budget is allotted by World Bank to strengthen ITI and technical education in Himachal Pradesh? ITI और तकनीकी शिक्षा को मजबूत करने के लिए विश्व बैंक द्वारा HIMACHAL PRADESH को कितनी धनराशि दी जाएगी? तो ये हमारे चार ऑप्शंस और आपके पास पाँच सेकंड इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए। अटेम्प्ट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। आइए देखते हैं इसका करेक्ट आंसर। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी बीस करोड़। तो आईटीआई और टेक्निकल एजुकेशन को मजबूत करने के लिए वर्ल्ड बैंक द्वारा HIMACHAL PRADESH को बीस करोड़ रुपए दिए जाएंगे। Next question is who is director for health services in Himachal Pradesh? HIMACHAL PRADESH स्वास्थ्य सेवाएं विभाग के निदेशक कौन हैं? तो ये हमारे चार ऑप्शन और आपके पास पांच सेकंड इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए। अटेम्प्ट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। आइए देखते हैं इसका करेक्ट आंसर। इसका करेक्ट आंसर है option C doctor B B Katoch. Doctor B B Katoch director हैं हेल्थ सर्विस के HIMACHAL PRADESH में। HIMACHAL PRADESH स्वास्थ्य सेवाएं विभाग के निदेशक हैं डॉक्टर बी बी कटोच। तो ये थी हमारी आज की discussion. Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.